Hi everybody, so welcome back to another video. और आज की वीडियो में gta 5 के ऊपर मैं बना रहा हूँ और gta online का एक सॉल्यूशन आपके लिए लेकर के आया हूँ। मेजोरिटी ऑफ जो gta online के प्लेयर्स हैं उनके अकाउंट्स बैन हो रहे हैं अभी, और काफ़ी टाइम पहले भी उनके अकाउंट बैन हो चुके हैं। सो उनका जो सॉल्यूशन है वो मैं यहाँ पे ले आया हूँ। इवन ये चीज़ मेरे साथ हुई है और मैं काफ़ी वरीड था इसके बारे में कि मैं अपने gta online को कभी अनबैन कर पाऊंगा कि नहीं, जो क्योंकि वो जो बैन था वो परमानेंट बैन था और परमानेंट बैन को अनबैन कर पाना बहुत ज़्यादा बिल्कुल इम्पॉसिबल काम था मेरे लिए, जितना मुझे पहले लगता था। बट now अब काफ़ी टाइम बाद में मैंने काफ़ी रिसर्च करी है, थोड़ा बहुत इसके बारे में देखा तो मुझे ये पता लगा कि इसका एक सॉल्यूशन है और एक लीगल सॉल्यूशन है जिसकी वजह से you can unban your GTA online. But एक बात मैं आपको बोल दूं, जो आपका gta 5 online का जो आपका प्रोग्रेस रहेगा, जितना आपने अपना लेवल इंक्रीज किया था और जितने आप अपने मनी अर्न किए थे वो सब जीरो हो जाएगा, यानी कि आपका पूरा जो गेम है वो रीसेट हो जाएगा। लेकिन you can play game, you can play the most important thing, you can play game, at least you do not need to buy new game, right? So आपको यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं होगी नए गेम को बाय करने की। आप यहाँ पे अपने पुराने आपका जो भी एपिक स्टोर का जो गेम था gta online का, आप उसी को ही उसी अकाउंट से आप अपने गेम को खेल पाओगे। You do not need to buy new game. Okay, so और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ gta 5 online epic games के लिए ही रहेगा। स्टीम के अंदर अगर आपके पास gta 5 है और वो है बैन, देन आप स्टीम के अंदर प्रोसेस नहीं कर पाओगे, क्योंकि स्टीम जो है इस प्रोसेस को अलाउ नहीं करता है। ये सिर्फ और सिर्फ epic games के ऊपर ही अप्लाई हो पाएगा। So if you are Epic Games user, please please this video is for you only, you can watch it till the end. And ये जो प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ पूरा का पूरा प्रोसेस रहने वाला है लीगल official. हम कोई भी ऐसी मोडिंग नहीं करने वाले पूरी वीडियो में, हम कोई भी फाइल कॉपी पेस्ट नहीं करने वाले हैं जिससे आपका अनबैन हो जाए या टेम्परेरी अनबैन हो जाए, ऐसा कुछ नहीं करने वाले। हम सीधा कॉन्टैक्ट करने वाले हैं rockstar को और उनसे क्या कहने वाले हैं और क्या क्या रिप्लाई आपको मिलने वाले हैं और क्या क्या प्रोसेस आपका जो है एंटायरली होने वाला है वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको शो करने वाला हूँ। सो 2023 के अंदर ये सॉल्यूशन अभी वर्क कर रहा है, इवन कुछ महीनों से भी ये वर्क कर रहा था at the end of the 2022। So यहाँ पे ये सॉल्यूशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। So let's start the video and मैं आपको बताता हूँ कि क्या प्रोसेस रहने वाला है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इस साइट पे आ जाना है जिसका नाम है support dot rockstar games dot com. आपको लॉगिन करना है अपने जीमेल आईडी से जो कि आपका बैंड अकाउंट होगा। उसके बाद में आपको ये वेबसाइट पे आने के बाद में Social Club में जाना है। एंड वन मोर थिंग, इसका जो लिंक है मैं आपको description में दे दूंगा, so you can go directly by clicking this link. Okay, so यहाँ पे देन आपको जाना है Social Club अकाउंट में, फिर आपको जाना है अकाउंट लिंकिंग पे। एंड अकाउंट लिंकिंग पे जाने के बाद में यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके सामने ये कुछ ऐसा पेज आपको दिखने के लिए मिलेगा। सो, अब आपको ये क्या करना है, आपको अपना जो Social Club का निक नेम है वो यहाँ पे आपको टाइप करना है। तो मेरा जैसे कि निक नेम आप देख सकते हो Mr.SaFFronYT 411 है, तो आपको आपका जो भी होता है वो यहाँ पे लिख देना है। कैपिटल एंड स्मॉल लेटर्स का पूरा ध्यान रखिएगा प्लीज़, यहाँ पे मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। And then in description you have to write I would like to unlink my GTA from social club account. आपको बस इतना सा ही लिखना है और उसके बाद में आपको क्या करना है, नीचे आने के बाद में आपको और कुछ नहीं करना है, बस आके सबमिट वेब टिकट पे कर देना है, ठीक है। अब मैंने ये कर दिया है तो मैं ये दोबारा नहीं करूँगा। आपको देन जाना है, आपको उसी जिस मेल पे आप, जिस मेल से आपने ये टिकट को सबमिट किया है, ठीक है, उसी जीमेल आईडी से आपको जाना है जीमेल के अंदर। और यहाँ पे आप देखेंगे कि आप, आपके पास 48 आवर्स के अंदर मैसेज आएगा rockstar की ओर से कि यहाँ पे आपकी जो रिक्वेस्ट है वो रिसिप्ट हो चुकी है और रिव्यूड हो चुकी है हमारी टीम मेंबर से। सो, अब मैं आपको डेट बताते चल रहा हूँ कि किस डेट को मेरे को आया था। ये मेरे को आया था जैन 16 2023 को, ठीक है, 5:46 पीएम पे आया था। एंड उसी के बाद में मैंने 8:58 पीएम पे इनको रिप्लाई किया था, please consider my request as soon as possible, I will wait for your reply. So यहाँ पे मैंने ये चीज़ भी बोल दी थी इन्हें। अब नेक्स्ट डे, ये हो गया हमारा जैन 26, और तो नेक्स्ट डे इनका जो खुद है रिप्लाई आ जाता है सेवनटीन्थ ऑफ जून को, सॉरी जैन को, एंड सेवनटीन जैन सेवन फाइव पी एम पे इनका रिप्लाई आता है और ये बोलते हैं your request has been updated. यहाँ पे आप देख सकते हो कि इन्होंने बोल रहा है कि thank you for contacting Rockstar. तो यहाँ पे आप देख सकते हो in order to unlink your Epic account from your Social Club account please provide the following information. यहाँ पे आपको अपनी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है, जैसा कि आप देख सकते हो कि आपको, आपको बोला है कि आपका Social Club का निकनेम एंड ईमेल एड्रेस, ठीक है, जो कि आप जिसे आप अनलिंक लिंक करना चाहते हो, ठीक है। एंड देन उसके बाद में आपको स्क्रीनशॉट सेंड करना है जिसमें आपको अपना एपिक प्रोफाइल का नेम और आईडी क्लियरली शो होनी चाहिए, ठीक है। सो, ये मैंने इनको सेंड किया था, आप मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने सेंड किया था, ये आप देख सकते हो। तो ये मेरा रिप्लाई है जो मैंने इनको सेंड किया था। ये कुछ तीन स्टेप है जो आपको सेंड करने हैं और इन तीनों स्टेप्स का जो लिंक है मैंने नोटपैड के अंदर description में लिख के दिया हुआ है, तो वहाँ से आप जाकर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से कॉपी पेस्ट करके आप डायरेक्टली कर सकते हो, बस आपको अपना निकनेम चेंज करना है एंड ईमेल आईडी जो कि आप जिसे अनलिंक करना चाहते हो, ठीक है। सो देन उसके बाद में आपको अपनी EPIC आईडी यहाँ पे आपको लिखनी होगी। EPIC आईडी कहाँ पे मिलेगी? EPIC आईडी आपके एपिक स्टोर के जो सेटिंग्स है उसके अंदर आपको दिख जाएगी प्रोफाइल में। कैसे दिखेगी? यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो मैंने पिक्चर भी इमेज यहाँ पे अपलोड करी हुई है, अटैच करी हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट सेटिंग, ये आपको इमेज भी अटैच करके सेंड करनी है, ठीक है। यहाँ पे आप आईडी देख सकते हो, तो मैंने यही आईडी वहाँ पे भी लिखी है, तो आप कॉपी करके डायरेक्ट वहाँ पे लिख सकते हो। हैज़ इनके ईमेल में लिखा हुआ था कि आपको जो है अपनी आईडी प्रोवाइड करनी है और एक इमेज प्रोवाइड करनी है जिसमें आपकी पर्सनल डिटेल गिवन हो, लाइक आपकी ईमेल आईडी और आपका नेम, ठीक है। तो मैंने ये इमेज जो इनको सेंड कर दी थी और ये मेरा स्टेप हो जाता है। तो ये तीनों स्टेप आपको करने हैं और लास्ट स्टेप में आपको ये लिखना है yes I know unlinking will resulted in being unable to G T A five, uh, G T A online. तो ये आपको जो है कॉपी पेस्ट करना है सिंपल से, ठीक है। उसके बाद में आपको जैसे कि आप देख सकते हो 17 जैन को ये बात हुई थी और 17 जैन को मैंने इनको रिप्लाई भी कर दिया था। एंड उसके बाद में अब मुझे फाइनल रिप्लाई आता है, यहाँ पे आप देख सकते हो 18 जैन को और 9:41 पी एम पे मेरे को नेक्स्ट डे मैसेज आता है। एंड वो बोलते हैं कि हेलो Mr.SaFFronYT, यहाँ पे आप देख सकते हो your request has been marked solved. And यहाँ पे मैं शॉक हो गया उस दिन देख करके, क्या बात है, ये सॉल्व हो चुका है। नीचे मैं जाके देखता हूँ तो बोलते हैं कि we have unlinked Epic account from the social club account. And मैं शॉक हो गया था पूरा कि यार बहुत अच्छी बात हो गई है, मेरा जो Social Club का अकाउंट है वो अनलिंक्ड हो चुका है। एंड जैसे ही मैं अपने Social Club के अकाउंट के अंदर गया था तो मैंने वहाँ पे देखा था कि मेरा जो ईमेल लॉगिन थी वो लॉग आउट हो चुकी थी। Now I can make new account and now I can log in existing account also, और उससे मैं अपने GTA 5 epic games को कनेक्ट कर सकता हूँ एंड गेम को वापस से खेल सकता हूँ। uh, मैं माफ़ी चाहूँगा, मैंने उस टाइम की वो रिकॉर्डिंग नहीं करी थी, बट बट मैंने फाइनली आपको अपने ईमेल्स दिखा दिए हैं जो मेरे पुराने ईमेल्स थे, और उस वजह से मैंने अपना GTA 5 को जो है पूरा unban कर लिया था। So this was the legal process of your solution. As you see the process, आपने देख लिया है पूरा का पूरा क्या प्रोसेस है, और यही प्रोसेस है जिसकी वजह से हम अपने gta online को unban करेंगे। और ये सॉल्यूशन को इम्प्लीमेंट करके मैंने अपना gta online को unban किया है। सो आई होप कि आप सभी लोगों का इससे जो है इस प्रोसेस से आपकी आईडी unban हो जाएगी एंड आप एबल होंगे नया गेम खेलने के लिए, एक नई स्टार्टिंग होगी। I know, मैं समझ सकता हूँ बहुत प्रॉब्लम आती है नई स्टार्टिंग में क्योंकि कुछ मनी नहीं होता है स्टार्टिंग में, बट आपका गेम एटलीस्ट ऑन हो जाएगा। You can start your own new journey with your friends और with your own also. So I think this is very helpful for you guys and I hope you will like in this video and also subscribe my channel because इस चैनल पे GTA related videos आती है, साथ में उसके अलावा हम मोड्स के वीडियोस भी अपलोड करते हैं, चाहे वो एंड्रॉइड के हो या फिर वो पीसी के हो, एंड आगे भी हम ट्राई करेंगे अपलोड करने का। So I hope you like this video. मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अनदर वीडियो होगी कोई स्पेशल, ट्राई करेंगे ज़रूर उस वीडियो को अपलोड करने का, जो भी वीडियो आनी होगी। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video and bye guys.